वैसे तो इस वक्त क्रिकेट में एशिया कप और उसके बात होने वाले वन डे वर्ल कप को लेकर माहौल गर्म है लेकिन इस बेच टीमों की तैयारी अगले साल 2024 में होने वाले T20 वर्ल कप को लेकर भी जारी है जो की 4 जून से 30 जून के बीच करेबियाई और United States की सरजमी पर खेला जाएगा अब इस वर्ल कप को अगर टीम इंडिया के एंगल से देखें तो इंडिया का हर एक क्रिकेट फैन इस बात को जानना चाता है कि क्या इस वर्ल कप में विराट टीम इंडिया की T20 टीम का हिस्सा होंगे अब फैन्स के मन में इस सवाल का आना भी लाजमी है क्योंकि आज से करीब 9 महने पहले विराट को आखरी बात टीम इंडिया की T20 टीम में देखा गया था और वो मौका था T20 वर्लकप के सेमी फाइनल का लेकिन उसके बाद से विराट का नाम T20 टीम से मानो गायब ही हो गया है और ऐसा भी नहीं कि टीम ने इसके बाद ज्यादा T20 मुकाबले नहीं खेले बलकि वर्लकप के सेमी फाइनल के बाद से इंडिया 14 T20 मैच खेल चुकी है इसलिए अब जहां एक तरफ टीम इंडिया आने वाले T20 वर्लकप से पहले एक नई T20 टीम तयार करने में जुटी है वहीं दूसरी तरफ टीम इंडिया के फैंस को विराट कोली के फैंस को यही सवाल बार बार सता रहा है कि क्या विराट अगले वर्लकप में खेलेंगे या नहीं लेकिन अगर इसमें इंडिया के पॉमर बैटिंग कोज संजय बांगर की राय जाने तो उनके मताबिक विराट में जो टैलेंट है और अनुभव है उनको कोई T20 वर्लकप से बाहर नहीं कर सकता उन्होंने अपनी इस राय में कहा कि सौब रतीशत विराट T20 टीम का हिस्सा होंगे जिस सरफ विराट पिछले T20 वर्लकप में खेले उसके बाद मुझे नहीं लगता कि उन्हें टीम से बाहर करना सही फैसला होगा आप जानते हैं कि बड़े मौकों पर इस तरह की एक गलती आपको बड़ा नुकसान कर सकती है आपको ऐसे मौकों पर बड़े प्लेयर टीम में चाहिए होते हैं और इससे कुछ मतलब नहीं होना चाहिए कि फ्लेयर का स्ट्राइक रिट कैसा है या फिर वो IPL में कैसा कर रहा है बड़े मैचों में आपको बड़े प्लेयर की जरूरत होती है और विराट उस जर्जे के खिलाडी हैं ये हम सभी पिछले बार इंडिया पाकिस्तान के मैच में देख चुके हैं संजेब आंगर ने हाल ही में ये बात एक यूट्यूब चैनल पर कही उनकी इस बात में ये साफ नजर आया कि विराट में अंडर प्रेशर खेलने का जो टैलेंट है वो किसी और खिलाडी में नहीं और खेर इस बात को तो हर एक क्रिकेट फैन जानता होगा जिसने पिछले साल 2022 टीडविंडी वर्लकप में इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला देखा जिस सरा अकेले लड़ते हुए विराट ने पाकिस्तान के मूँ से जीच छीन ली और ऐसा सिर्फ एक बार नहीं बलकि और भी कई बड़े मौकों पर विराट को इस तरह का मिरेकल करते देखा गया है लेकिन अब इसमें टीम मेनेजमेंट क्या सोचती है और 2024 टीडविंडी वर्लकप से पहले विराट और कितने टीडविंडी मुकाबले मिस करते हैं ये देखना दिल्चस्थ होगा स्पोर्ट्स तक ब्यूरो मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब जानने के लिए हर अपडेट लाइव अनालेसिस, स्पेशल इंटिव्यूस, डाउनलोड कीजिए स्पोर्ट्स तक एम